बिस्मिल्ला रह्मानी रहीं, अस्सलाम अलेकुम, कैसे हैं आप सब, उमीद है आप सब लोग अच्छे होंगे तो आज की मेरी रेसिपी है बर्फी, बर्फी बनाने के लिए मुझे एक लिटर दूद चाहिए, फुल फैट वाला हो, शुगर चाहिए, मिल्क पाउडर चाहिए, और इलाईजी पाउडर चाहिए तो चलें आएं स्टार्ट करते हैं इसमेर रह्मानी रहीम तो एक पैन में हमने मिल्क शामिल कर दिया इसको अच्छी तरह से पताना है पहले तो इसको बॉल आने दे दूद को बॉल आ गया तो अब हम इसकी फ्लेम हलकी कर देंगे और यह जो साइड पे जो दूद लग रहे इसको चमच की मदद से इसी में शामिल करते जाएंगे और इसको अच्छी तरह से पकने देंगे जब तक यह गाड़ा ना हो जाए इसमें हम इलाइची पाउडर शामिल करतेंगे और यह मैंने चीनी लिया है थ्री टेबल स्पून इसमें शामिल करतेंगे इसमें शामिल करतेंगे मिल्क में हम मिल्क पाउडर शामिल करतेंगे यह तकरीबन मैंने टू एंड हाफ टेबल स्पून इसमें मिल्क आइअ इसको अच्छी तरह से मिक्स करतेंगे मिल्क पौडर ऑप्शनल है अगर आप डालना चाहें तो डाल दें वरना कोई इतना जरूरी नहीं है यह देखें अप काफी ज्यादा यह गाड़ा हो रहा है तो इस स्टेज पे आप शूगर भी चेक कर सकते हैं कि मीठा कम तो नहीं है अगर कम है तो थोड़ा और डाल लें लेकिन मेरे लिए परफेक्ट है ठीक है और अब चमच हमने चलाते रहना है अच्छी तरह ज़िए क्योंकि नीचे ना लगे यह देखें कितना गाड़ा हो गया जो दिलकुल खोया बन गया क्योंकि दो बूइप है बड़ा कि अखें कि अच्छा कि अच्छा मेरे का अच्छा तरहां ओईलिंग कर लेंगे तब पाइजी पेपर लगाकर इसको अच्छी तरह से हमने इसमें लगाकर तो इस तरह इसको दबा देना है सेट कर लेना है और फिर इसको प्रेस करते हैं फुरा थोरा है इसके अच्छी तरह नगे बिली शुच्छी तरह दे और मॉमम्लाच पेखरो बिली तरह क्षची देकर अच्छी तरह इसक्ता प्रेश्छाउ में लुच्छी नगे अब हम इसे कट कर लेंगे हमारी बहुत ही मज़ेदार बर्फी तैयार हो गई है अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें और सबस्क्राइब कीजिए अल्ला हाफीज